हेलो माय ब्यूटीफुल लेडीज, नमस्ते। सो फ्रेंड्स, aaj ke is video me main आपको बताने वाली हूँ आपकी एक कॉमन प्रॉब्लम, आपकी एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम, जैसे कि आपकी जब डिलीवरी होती है तो आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है। वो दर्द क्यों होता है? क्योंकि आपकी normal delivery जब होती है तो कई बार जब बच्चा ठीक तरीके से बाहर नहीं आ रहा होता है तो डॉक्टर उस जगह पर कट लगा देते हैं, जिस वजह से बच्चा आसानी से बाहर आ जाता है। तो अब उस कट में टाँके आते हैं, फिर डिलीवरी के बाद उस कट में दर्द भी होता है। तो मतलब आपके प्राइवेट पार्ट में जो चीरा लगा हुआ है, सिंपली भाषा में, उसमें जो दर्द होता है उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे उस दर्द से आप बच सकते हैं, कैसे मतलब कि आप अपने normal delivery के जो टाँके लगते हैं आपके प्राइवेट पार्ट में उनको जल्द से जल्द ठीक कर सकते हैं। ये बातें आज मैं आपको इस video में बताने वाली हूँ। तो आप सबके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है अगर आपको भी डिलीवरी के बाद प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे इतनी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटे उसको भी दबाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, अगर आपकी ये फर्स्ट डिलीवरी थी, मतलब आपका फर्स्ट बेबी आया है, तो आपको कम से कम 90% चांसेस हैं कि आपको प्राइवेट पार्ट में टाँके जरूर आए होंगे, मतलब आपके प्राइवेट पार्ट में चीरा जरूर लगा होगा, क्योंकि ये फर्स्ट डिलीवरी में ज़्यादा होता है, ज़्यादा चांसेस बनते हैं, क्योंकि बच्चे को बाहर निकलने के लिए पूरी जगह नहीं बन पाती है, जिस वजह से डॉक्टर को डिलीवरी के टाइम पे चीरा लगाना पड़ता है। सेकंड डिलीवरी में देखा गया है कि ऐसे चांसेस बहुत कम बनते हैं, बट फर्स्ट में ज़्यादा बनते हैं। तो आपको भी प्राइवेट पार्ट में टाँके आए हैं, दर्द होता है, तो आप ये टिप्स अपना सकते हैं। जैसे कि इसका सबसे बेस्ट उपाय होता है आपको सिकाई करना चाहिए। आप गर्म पानी से सिकाई कर सकती हैं। अब गर्म पानी से तो आप ऐसे किसी चीज़ में लेके तो सिकाई कर नहीं सकती हैं टाँकों की, तो आप क्या कर सकती हैं, एक गहरा सा कोई टब ले लीजिए, ठीक है, उसमें आप हल्का गुनगुना पानी भर लीजिए और उस टब में आप बैठ जाइए, ठीक है। आपको बिना पैंटी के बैठना है, ऐसे बैठना है कि आपका प्राइवेट पार्ट पूरे तरीके से उस पानी में डिप हो जाए, मतलब प्राइवेट पार्ट उस पानी में अंदर रहे। तो क्या होगा कि जब हल्का गुनगुना पानी होगा तो आपके प्राइवेट पार्ट में जो टाँके आए हुए हैं उनकी अच्छे से सिकाई हो जाएगी और आपको दर्द से आराम मिलेगा और टाँके भी जल्द से जल्द रिकवर होने स्टार्ट हो जाएंगे। ये आपको डिलीवरी के 3 से 4 दिन बाद करना है। जब आपकी डिलीवरी को 3 से 4 दिन हो जाते हैं उसके बाद आपको ये टिप्स अपनाना है। ऐसा करना पॉसिबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, टॉवल ले लीजिए या सॉफ्ट सा कपड़ा ले लीजिए, उसको आप हल्के गुनगुने पानी में भिगो लीजिए, मतलब डिप कर लीजिए। फिर उसको थोड़ा सा निचोड़ के और आप उस टॉवल को अपने प्राइवेट पार्ट के हिस्से पर रख के, मतलब जहाँ पर टाँके आए हुए हैं वहाँ पर रख के भी सिकाई आप कर सकते हैं। ये आप कभी भी कर सकते हैं, जैसे ठंडियों का टाइम है तो बाथरूम में नहीं जाना पड़ेगा, टब में नहीं बैठना पड़ेगा, तो उसके लिए आप ये टिप्स फॉलो कर सकते हैं। अब जब प्राइवेट पार्ट में कट लगा होता है डिलीवरी के बाद तो आपको काफ़ी दिक्कतें होती हैं, स्पेशली यूरिन पास करने में, और यूरिन पास करने के बाद ये जो दर्द है ना और ज़्यादा होता है। तो आप कोशिश करें जितनी बार आप यूरिन पास करते हैं उतने टाइम आप सिकाई ज़रूर करें। जैसे कि यूरिन पास आपने की तो उसके बाद आपको दर्द ज़्यादा होगा, तो आप यूरिन पास करके आए और फिर आप उसकी सिकाई करें, ज़रूर करें, क्योंकि फिर इससे आपको दर्द से राहत मिलेगी। इसके बाद आपको बहुत ज़्यादा टाँकों में पेन हो रहा है, कैसे भी आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो मेरी पर्सनल एडवाइस है आपको, आपको ज़्यादा टिप्स अपनाने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी दिक्कत है आपको अपने टाँकों में लग रहा है कि टाँके पक रहे हैं, ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से जाके मिलें। डॉक्टर जो भी आपको एडवाइस करता है, जो भी रिकमेंड करता है, वो आप करें, जिससे कि आपके टाँके बिना किसी परेशानी के जल्द से जल्द ठीक हो जाएं और कोई भी परेशानी आपको फेस ना करना पड़े। क्योंकि आपका जो प्राइवेट पार्ट का एरिया होता है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है, इसलिए अपने आप से ज़्यादा एक्सपेरिमेंट आप ना करें, मतलब अपने आप से कोई भी इलाज आपको नहीं करना चाहिए। इस चीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर की एडवाइस ही आपको माननी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि ये आपकी कौन सी डिलीवरी थी और आपको प्राइवेट पार्ट में चीरा लगा है या नहीं लगा है। मिलते हैं आप सबसे अब अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही देखते रहिए Reshu's baby care. Bye bye, thank you.